इस वक्त एक और अहम खबर, gyanvapi shringar gauri case में आज फिर सुनवाई है। वाराणसी जिला कोर्ट में यह सुनवाई होगी। कल हिंदू मुस्लिम पक्ष के बीच बहस हुई। shringar gauri के पूजा अधिकार को लेकर यह बहस हुई थी, तो हिंदू पक्ष ने 360 पन्नों की दलील रखी थी। इस वक्त की ये अहम खबर, gyanvapi shringar gauri मामले में आज फिर से सुनवाई होनी है। आपको बता दें कि वाराणसी जिला कोर्ट में ये सुनवाई होगी। कल की अगर बात करें तो कल हिंदू और मुस्लिम पक्ष ने बहस की और अपने अपना यहां पर पक्ष प्रस्तुत किया, अपनी अपनी दलील दी। shringar gauri के पूजा अधिकार को लेकर जो हिंदू पक्ष है उसने 360 पन्ने की दलील रखी थी। तो ज्ञानवापी और shringar gauri मामले में आज फिर से सुनवाई जारी रहेगी। आज वादी नंबर 1 राखी सिंह के वकील शिवम गौड़ और मान बहादुर सिंह कोर्ट के सामने दलील पेश करेंगे। राखी सिंह के वकील शिवम गौड़ ने कल कोर्ट में 360 पन्ने की दलील रखी थी। ज्ञानवापी में shringar gauri के नियमित दर्शन पूजन के अधिकार को लेकर कोर्ट में बहस हो रही है। वहीं सुप्रीम कोर्ट में पूजा की मांग को लेकर 7 महिलाओं ने एक नई याचिका भी दायर की है। तो
gyanvapi shringar gauri case में वाराणसी की जिला कोर्ट में आज वादी नंबर 1 राखी सिंह के वकील शिवम गौड़ और मान बहादुर सिंह कोर्ट के सामने दलील पेश करेंगे। राखी सिंह के वकील शिवम गौड़ ने कल कोर्ट में 360 पन्नों की दलील रखी।
1993 तक maa shringar gauri की पूजा लगातार हिंदू सभ्यता के अनुसार चलती आ रही थी, उस पर रोकथाम लगाई उत्तर प्रदेश सरकार ने। 365 डेज की कंटिन्यू वर्शिप प्रतीक पूजा जो चबूतरा बना दिया गया है वहां पर हमारी अलाउ है। रेगुलेटरी जो इम्पोज होती है उससे हमारी पूजा बाधित हुई है, लेकिन नियम के अनुसार आज भी चल रही है। ये हमने कोर्ट को बताया, इसलिए प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट लागू नहीं होता।
कल हिंदू पक्ष ने ज्ञानवापी परिसर में 1993 तक नियमित पूजा की दलील देते हुए shringar gauri की पूजा की अनुमति मांगी। इससे पहले ज्ञानवापी केस में कल 7 महिलाओं ने सुप्रीम कोर्ट में नई अर्जी दाखिल की। याचिकाकर्ताओं ने कथित शिवलिंग को लेकर कई मांगे रखी। याचिकाकर्ताओं ने कथित शिवलिंग की पूजा का अधिकार दिए जाने की मांग की, साथ ही कथित शिवलिंग को श्री काशी विश्वनाथ ट्रस्ट के सुपुर्द करने की मांग भी की। कथित शिवलिंग के वर्चुअल दर्शन पूजा की व्यवस्था और उसकी प्राचीनता जांचने के लिए कार्बन डेटिंग विधि से जांच की भी अपील की। जीपीआर यानी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सिस्टम से भी शिवलिंग की विश्वसनीयता जांचने की मांग की गई। सुप्रीम कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली और अब 21 जुलाई को मुस्लिम पक्ष की याचिका के साथ इसकी भी सुनवाई होगी।
ज्ञानवापी परिसर में जो शिवलिंग हमें प्राप्त हुआ था उसकी एएसआई द्वारा जांच कराई जाए एक साइंटिफिक मेथड से। अगर ये साबित होता है कि वो शिवलिंग है तो उसकी दर्शन पूजा का अधिकार हिंदुओं को दिया जाए।
इन सब के बीच देश के सामने एक बार फिर वही सवाल खड़ा हो गया है कि आखिर ज्ञानवापी किसकी है, फव्वारा या शिवलिंग, कौन सा दावा सही है? Bureau report, Zee Media.